नमस्कार दोस्तों, आज देश के सीएजी की ओर से जो रिपोर्ट कल पेश की गई थी, जो हर बार विधानसभा के पटल पर रखी जाती है, उस पर बातचीत करने के लिए इकट्ठा हैं। और सीएजी रिपोर्ट ने एक बार फिर से, मैं एक बार फिर से इसलिए कह रहा हूं कि इसके पहले भी तमाम स्वतंत्र और संवैधानिक संस्थाओं ने भारतीय जनता पार्टी द्वारा शासित एमसीडी को उनके निकम्मेपन की वजह से, भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे रहने की वजह से, फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट की वजह से बुरी तरह से लताड़ा है। और इन स्वतंत्र एवं संवैधानिक संस्थाओं में high court, supreme court, parliamentary panel से लेकर के खुद सीएजी भी रह चुके हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि पिछले वर्ष और उसके भी एक साल पहले इसी तरह के स्कैथिंग रिमार्क्स जो है सीएजी ने एमसीडी के खिलाफ दिए थे। इस बात को लगातार तीसरी बार सीएजी ने स्पष्ट किया कि एमसीडी दरअसल विश्व की भ्रष्टतम संस्थाओं की लिस्ट को टॉप कर सकती है, इतनी क्षमता है। मैं कई सारी अनियमितताओं का जिक्र आपके सामने करना चाहूंगा, जिसकी डिटेल सीएजी रिपोर्ट्स में है। जैसे साउथ दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की अगर बात करें तो एक कॉन्ट्रैक्टर को सड़क निर्माण कार्य में सड़क की लंबाई बढ़ाने का काम करने के लिए तीस दशमलव नौ दो करोड़ रुपए पे किए गए और जो काम होना था इस सड़क के साथ नाली बनने का, वो काम हुआ ही नहीं। सड़क को एक्सटेंड किया जा रहा है, सड़क के साथ ड्रेनेज बननी है, लेकिन Okhla industrial area phase one का जो इलाका है, जहां इस सड़क के साथ नालियां भी बननी थी, ड्रेनेज भी बनना था, लगभग इकतीस करोड़ रुपए कॉन्ट्रैक्टर को पेमेंट करने के बाद पता यह चलता है कि वो काम ही नहीं हुआ।
इसके अलावा एक ओवरब्रिज का निर्माण कार्य बिजवासन के एरिया में चल रहा था, जिसमें टेंडर होने के बाद बदलाव किए गए, जिसकी योजना में एक बार टेंडर हो चुकने के बाद आप प्लान ऑफ एग्जीक्यूशन में कोई चेंज नहीं करते हैं। स्कोप ऑफ वर्क में चेंज होता है फाइव टू टेन परसेंट का, पर आप पूरे के पूरे प्लान को नहीं चेंज करते हैं। टेंडरिंग के बाद बदलाव किए गए और इस बदलाव की वजह से आठ दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए का अतिरिक्त खर्च हुआ। कौन जिम्मेदार है? भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को जवाब देना चाहिए कि एक छोटे से राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के अंदर एक छोटी सी एम सी डी को चला चुकने में जो लोग नाकाम हैं, वो किस जमीन पर खड़े होकर गवर्नेंस का ढिढोरा पूरे देश में पीटते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि डाबरी इंटरसेक्शन पर सेपरेटर का जो सेपरेटर है सड़क का, उसका अपग्रेडेशन हो रहा था और इस अपग्रेडेशन में जो प्रोजेक्ट कॉस्ट का डिविएशन है वो लगभग उनतालीस प्रतिशत का हुआ। उनतालीस प्रतिशत समझते हैं बहुत ज्यादा होता है। सौ रुपए का प्रोजेक्ट तो मतलब लगभग एक सौ उनतालीस रुपए कम या ज्यादा हो सकता है, इतना डिविएशन जो सीधे सीधे भ्रष्टाचार की ओर इशारा करता है। तो यह संभव कैसे है बिना राजनीतिक प्रश्रय के? व्यवस्थागत लूट जो है वो राजनीतिक आशीर्वाद से होती है। कोई ना कोई संरक्षण करता होगा तभी यह संभव है। साउथ दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की जिम्मेदारी देखिए आप, इन टोटलिटी एम सी डी सबको पता है कि फाइनेंशियल डेफिसिट में चल रही है, आर्थिक नुकसान में चल रही है। जब देखो तब दिल्ली सरकार के आगे उधार का कटोरा लेके खड़ी रहती है। ऐसे में करोड़ों रुपए के काम होते हैं, कागज पे होते हैं। जब मुआयना किया जाता है कि काम हुआ कि नहीं, तो पता चलता है काम हुआ ही नहीं, और रिकवरी की बात आती तो रिकवरी तक नहीं की जाती है। एस डी एम सी में ऐसा ही एक मामला प्रकाश में आया है जिसमें लगभग एक करोड़ रुपए कॉन्ट्रैक्टर से वसूलने थे, एस डी एम सी ने घर की खेती है, वसूले ही नहीं, जिसका जिक्र सी ए जी ने किया है। इसके बाद मैं बात कर रहा हूं पेज संख्या नौ और दस की। ओवरव्यू सेक्शन में आप जाएंगे तो इस रिपोर्ट के करावल नगर से लेकर के वजीराबाद तक जो सड़क है उसकी रिमॉडलिंग होनी थी, और यह पूरी की पूरी रिमॉडलिंग, आज अपना कैमरा लेके जाइए, नील बटे सन्नाटा है। उस सड़क पर जिसने भी ट्रेवल किया होगा उसको पता है कोई काम नहीं हुआ, लेकिन साढ़े आठ करोड़ रुपए इस रिमॉडलिंग के नाम पर खर्च कर दिए गए। आठ दशमलव तीन चार करोड़ रुपए। कौन जिम्मेदार है? ये आठ दशमलव तीन चार करोड़ रुपए भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के जेब से निकले थे, भारतीय जनता पार्टी के मेयर अपने घर से लेके आए थे कि दिल्ली के नागरिकों से टैक्स के रूप में वसूला गया पैसा बर्बाद हुआ है। क्या भारतीय जनता पार्टी इस बर्बादी के लिए दिल्ली की जनता से माफी मांगेगी? लगभग ग्यारह काम ऐसे थे जिसमें सड़क का रिपेयर होना था, तारकोल की कारपेट बिछनी थी कायदे से जिसके ऊपर। ये ग्यारह कामों के मद में लगभग आठ करोड़ रुपए खर्च हुए और कहीं काम जमीन पे नहीं हुआ। रोड रिमॉडलिंग के अंदर साढ़े आठ करोड़ रुपए, आप जोड़ते जाइए, सैकड़ों करोड़ रुपए का घोटाला है ये, जो ऑन रिकॉर्ड है। और मैं फिर से कहना चाहूंगा, ये सिर्फ टिप ऑफ the iceberg है। इसके बाद रानी झांसी रोड की बात की कहानी आप लोगों से छुपी नहीं है। लगभग पिछले पंद्रह साल से वहां फ्लाईओवर बन रहा है। कुछ दिनों बाद कार्बन डेटिंग करनी पड़ जाएगी कि ये पहली ईंट जो लगी है वो कब की लगी है। यह स्थिति है वहां के फ्लाईओवर के निर्माण कार्य की, जहां बजट सतहत्तर करोड़ रुपए से लेकर के बढ़ते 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 हजार करोड़ रुपए का हो चुका है। और हर बार यूडी मिनिस्ट्री नए बजट को सैंक्शन कर देती है बिना जवाबदेही तय किए, बिना जिम्मेदारी तय किए कि हर बार ये टाइमलाइन चेंज होता है, स्कोप चेंज होता है, क्यों हो रहा है? उसी रोड के ऊपर कंस्ट्रक्शन का काम होना है, उस कंस्ट्रक्शन के काम में टेंडर होने के बाद प्लान के अंदर एनहांसमेंट कर दिया जाता है, जिसकी वजह से प्रोजेक्ट की कॉस्ट लगभग सवा पांच करोड़ रुपए एक्स्ट्रा बढ़ जाती है। ये खेल सबको समझ में आता है। हुआ क्या होगा, सवा पांच करोड़ रुपए जैसे ही बढ़े होंगे, सवा पांच लाख रुपए किसी की जेब में आ गए होंगे। ये पूरा गेम यही है और कुछ है ही नहीं कि भाई साहब पैसे कुछ कम पड़ रहे हैं, क्या किया जाए, तो ये वाले प्लान को थोड़ा सा ट्वीक कर देंगे तो स्कोप चेंज हो जाएगा, स्कोप चेंज होगा, प्रोजेक्ट कॉस्ट बढ़ जाएगा, टेन परसेंट सीधे हमारी जेब में। और ये टेन परसेंट ऊपर से नीचे तक, नीचे काम करने वालों से लेकर के भारतीय जनता पार्टी की पहली कतार के नेताओं की जेब तक पहुंचते हैं। इसलिए सभी चुप बैठे हुए हैं। दोस्तों, सीएजी रिपोर्ट ने बुरी तरह से लगातार तीसरी बार यह स्पष्ट किया है या तय किया है कि भारतीय जनता पार्टी शासित एमसीडी विश्व की भ्रष्टतम संस्थाओं में से एक है। और ऐसा हमने भी कई मौकों पे सबूत देकर आपके माध्यम से दिल्ली की जनता को बताया है कि आकंठ भारतीय जनता पार्टी शासित एमसीडी भ्रष्टाचार में किस प्रकार से डूबी हुई है, चाहे वो मामला टेंडर प्रोसेस को कॉम्प्रोमाइज करने का हो माननीय मेयर साहिबा के द्वारा, या महंगे दामों में सी सी टी वी कैमरा लगवाने का हो, या उनके अस्पतालों के रखरखाव का हो, या डेंगू और तमाम जो वेक्टर बॉर्न डिसीजेज हैं उनके रोकथाम के लिए अनलाइसेंस्ड अनअप्रूव्ड मेडिसिन को प्रोक्योर करके यूज करने का मामला हो, चाहे नॉर्थ एमसीडी के अंदर कचरा उठाने के कॉन्ट्रैक्ट में घोटाले का मामला हो, समय समय पर हमने बताया है कि किस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने एमसीडी को एक मनी मिंटिंग मशीन समझ के रखा हुआ है। सीएजी की रिपोर्ट ने इसे दोबारा से साबित किया है और इस रिपोर्ट के आलोक में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से हम पूछना चाहेंगे, जवाब लेना चाहेंगे कि ये जो सैकड़ों करोड़ रुपए का सीधा सीधा घोटाला हुआ है, भ्रष्टाचार हुआ है, नए चेहरे और नई उड़ान का दम भरने वाले क्या वो तमाम नेता दिल्ली की जनता के सामने आकर अपने इन जुमलों के लिए उनसे माफी मांगेंगे, क्षमा प्रार्थी होंगे और इनकी जवाबदेही तय करेंगे, इनकी जिम्मेदारी अपने कंधे पर लेंगे।
दिलीप जी, इसी से।
ये ये सीएजी रिपोर्ट आखिर में एक बात कहना चाहूंगा कि ये सीएजी रिपोर्ट यह बताती है कि भारतीय जनता पार्टी के बस की नहीं है एमसीडी को चला पाना, निगम को चला पाना, और निगम भ्रष्टाचार में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के आशीर्वाद की वजह से डूबा हुआ है।